मेरे भाई ये लोग हमको पवन सिंह पावर स्टार बोलते हैं। आज मैं लाखों का गाना गाया हूँ, बड़े बड़े सिंगर के साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ, दस लाख बड़े बड़े लाखों के गाने गा रहा हूँ। आजकल के सिंगर पाँच हजार में कहीं भी गा लेते हैं, अपने आप को बड़का स्टार समझते हैं। नमस्कार, प्रणाम। मैं Sanjeet Kumar Sangam मुंगेर बिहार से। और जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, अभी भोजपुरी में चारों तरफ से हल्ला बोल मच चुका है। ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। ये भोजपुरी आ, ये खेसारी लाल जी आकर के लाइव आके कह रहे हैं, आ, ये ऐसा है, वो आकर के बोल रहे हैं ऐसा है। नहीं, ये अच्छा नहीं लगता है भोजपुरी में। भोजपुरी, और मैं बता दूं कि भोजपुरी इंडस्ट्री किसी के बाप का नहीं है, ये हम लोग का है, दर्शक का है। ये दर्शक है। अगर दर्शक जिस तरह से प्यार करते हैं, अगर दर्शक ही गाना सुन रहे हैं तो दर्शक ही बाप हैं भोजपुरी का। सब चाहने वाले, सब जो चाहते हैं, जो गाना सुनते हैं, वही मालिक हैं भोजपुरी का। और ये बोलेंगे कि मैं भोजपुरी का पावर स्टार हूँ, मैं अपने आप को बेताज बादशाह हूँ भोजपुरी का, ऐसा कुछ नहीं भैया। आपको प्यार करते हैं लोग, अच्छी बात है, करना भी चाहिए। आप बहुत अच्छे टैलेंटेड हैं, भोजपुरी को आप आप सब अलग लेवल अलग अलग लेवल पर लेके गए हैं। और मैं बता दूं कि सिर्फ आप भोजपुरी को आगे बढ़ाने में पवन सिंह जी और खेसारी जी का ही हक, खेसारी जी का ही हाथ नहीं है। इससे बड़े बड़े महारथी स्टार जो हमारे बीच निरहुआ जी हैं, मनोज सिंह टाइगर हैं, रवि किशन जी हैं, मनोज तिवारी हैं, ऐसे महान कलाकार हैं जो भोजपुरी में, जिन्होंने भोजपुरी को अलग मुकाम पहुंचाया है। और आजकल के तो जो भी हम सिंगर देख रहे हैं भैया, जब सब अश्लीलते पे अश्लीलता गाना लेकर आ रहे हैं। और मैं देख रहा हूँ कि भोजपुरी इंडस्ट्री में भैया बहुत जातिवाद हो रहा है, बहुत जातिवाद। ये फलाना जात का है, ये चिलाना जात का है, ये khesarilalyadav है तो यादव ही गाना सुनेंगे, ऐसा कुछ नहीं भैया। हम लोग सिर्फ एक हैं। कलाकार का कोई जाति कोई धर्म नहीं होता है। जो अपने आप को, जो कलाकार अपने आप को समझता है कि मैं इस जाति से हूँ, मैं उस जाति से हूँ, तो भैया आप कलाकार नहीं हैं। <clears throat> और अभी खेसारी जी भी बहुत अच्छे बात बोले थे, मैंने उनका भी लाइव देखा। खेसारी जी के मैं बारे में बता दूं कि बहुत मेहनती कलाकार हैं और अश्लीलता गाना गाए हैं। और मैं देखता हूं कि हर कोई गाता है, काहे नहीं गाएंगे भाई, आप लोग अश्लीलता गाना सुनते ही हैं। अच्छे गाने खेसारी लाल जी भी बनाते हैं, लेकिन उसके उस गाने पर तो मिलियन दस मिलियन व्यूज़ नहीं जाते हैं। लेकिन मजबूरन में किसी कलाकार को गाना गाना पड़ता है, अश्लील गाना। बस अभी जो भोजपुरी को ट्रेंड मिल रहा है, बादशाह के साथ, बड़े बड़े स्टार के साथ भोजपुरी में गाने आ रहे हैं, ये मेरे लिए, हम सबों के लिए बहुत बड़ी बात है। और मैं सबों से हाथ जोड़ करके विनती करता हूँ, प्लीज़ भोजपुरी में जातिवाद ना लाएं।
भोजपुरी को सही अ, <clears throat> मंच दे। आ, जैसे कि बॉलीवुड, बॉलीवुड से कंपेयर करते हैं भैया, बॉलीवुड में आ, कुछ भी झगड़ा होता है ना तो शाहरुख खान, आ, आमिर खान लाइव आकर के नहीं बोलते हैं उसके बारे में ये, उसके बारे में वो है, आ, पवन सिंह ये है, आ, आमिर खान ऐसा किया है, आ, वो आमिर खान बोलेंगे उत्तरी अरे यार सलमान खान आ, सही नहीं है। फिर सलमान खान को बोलेंगे अबे यार यस आमिर खान सही नहीं है यार, उसका फिल्म मत देखो, ये ऐसे घमंडी है। ऐसा कुछ नहीं भैया, हम लोग भी चाहते हैं भोजपुरी को एक ट्रेंड लेवल पर लाएं। और रविंद्र कुमार जी लिखे हेलो कल्लू जी कैसे हैं, thank you so much. Hello OP, thank you, thank you, love you. मैं बस यही चाहता हूं कि जो भी भोजपुरी श्रोता हैं, जो भी भोजपुरी गाना सुनते हैं, वो सभी सिंगर को जातिवाद से ना जातिवाद ना करें। जी हाँ, जातिवाद ना करें, जातिवाद के रूप में ना देखें कि ये पवन सिंह राजपूत हैं तो चलो हाँ हम भी हैं, ये हैं वो हैं। नहीं भैया, वो अपने लेवल पर हैं। वो आप कितना भी आ, आप लोग, मैं देख रहा हूँ कि ऑडियंस ही लड़ते हैं, बड़े बड़े स्टार लोग गाली गलौज नहीं करते हैं, पवन सिंह ऐसा है, खेसारी लाल ऐसा है, वैसा है, नहीं करते हैं। लेकिन ऑडियंस को मैं देख रहा हूँ, ऑडियंस भी गाली गलौज पर उतर आते हैं। मैं मानता हूँ ये आपका प्यार है, लेकिन हमारा संस्कार भी है। हमारा संस्कार है कि भोजपुरी को आगे लेवल तक ले जाना, अच्छे अच्छे गाने सुनना, अच्छे अच्छे गाने को प्रमोट करना, सब मिलजुल करके ये भाईचारे के साथ रहना। सभी बड़े बड़े आज आज हेलो भैया, मिथुन जी का आवाज़ निकालो। अरे माँ कसम, अभी मैं मिथुन का आवाज़ निकालने के लिए लाइव नहीं आया हूँ। अरे मैं तो बस इसीलिए लाइव आया हूँ कि आजकल भोजपुरी में हो क्या रहा है। अरे जिसको भी देखो ये लाइव आकर के बोलता है, ये उनके बारे में बोलता है, ये जातिवाद करता है, ये दिस इज नॉट गुड. क्या थैंक यू सो मच. बस मेरा लाइव आने का यही मकसद है कि प्लीज़ जातिवाद ना लाए भोजपुरी में। भोजपुरी को एक अच्छे लेवल पर आ, हमारे जितने भी सिंगर हैं, और आप लोग का भी बहुत बड़ा हाथ है भोजपुरी को आगे पहुंचाने में, क्योंकि आप ही लोग आ, गाना भोजपुरी सुनते हैं, भोजपुरी भाषा की फिल्म देखते हैं तो व्यूज़ आते हैं। हेलो भैया, कम से कम हमारे उपेंद्र सिंह चैनल के बारे में बोल दीजिए आप एक बारे में। जी ओ, ओ hello OP, Upendra Kumar official channel है इनका, ये भी शायद गाना वाना गाते हैं, और जाइए इनको भी आप लोग फॉलो कीजिए, छोटे छोटे सिंगरों को सपोर्ट कीजिए। यार मैं देख रहा हूँ जो बड़े बड़े सिंगर हो जाते हैं अपने एटीट्यूड में आ जाते हैं, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा। क्या भैया, कलाकार हैं, प्लीज़ ऐसा मत कीजिए।
आ, ये फलना सिंह आ गए, चिल्ना यादव आ गए, चिल्ना कुमार आ गए, फलना कुमार आ गए, दिस डैट नौ सत्ताईस बकने लगते हैं। भैया सबको बराबर में बांटिए ना, सबको बराबर में, किसी को नीचे गिराने की क्या जरूरत है? तो तो पब्लिक तय करेंगे ना, वो पब्लिक बताएंगे कि हम ये स्टार हैं, हम वो स्टार हैं, हम वो बादशाह हैं, ये हैं, वो पब्लिक बताएंगे। हमको बोलना है क्यों है? हम क्यों बोलेंगे कि भाई मैं मिमिक्री स्टार हूँ? क्यों बोलेंगे भाई? हम है ही नहीं। लोग मानते हैं तो ठीक है, नहीं मानते तो कोई बात नहीं।
अरे भैया, हम khesarilalyadav रउआ लोगन से हाथ जोड़ के विनती करत हई कि सब भोजपुरी इंडस्ट्री के जितना भी कलाकार बाटे ना, सब हमार छोट भाई बाटे और सब हमार बड़ भाई बाटे, भाई बेटा सब बाटे। ऐसे ही हमरा सबके कलाकार के प्यार बरसाई, लेकिन जातिवाद ना करी please.
Thank you so much. मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं क्योंकि मैं आ, भाई प्लीज़ जो ज़रूर मैं कॉल करूँगा महेश जी। तो फिलहाल बस मुझे ये कहना था, आप लोग समझ गए होंगे। आ, अच्छे अच्छे गाने को प्रमोट कीजिए, नए नए सिंगर को मौका दीजिए। अगर जहाँ लगता है अश्लीलता है, बस उस गाने को आ, रिपोर्ट मारिए, रिपोर्ट मारिए। कोई भी अगर कोई भी लगता है आ, गंदा गाना लग रहा है कि ऐसा ये नहीं होना चाहिए, अगर जो भी आप देखिए गाना वही सुनिए। हम लोग गाना वही सुनना चाहते हैं, हर कोई चाहते हैं जो माँ बहन एक साथ बैठ करके सुने। ऐसे बहुत सारे भोजपुरी में रोज़ गाना निकलते हैं, रोज़ गाना निकलते हैं, और सुनने वाले सुनते हैं। गाने वालों की गलती नहीं है भैया, सुनने वालों की गलती है। अगर हम गंदे गाने सुनते हैं तो गंदे गाने गाएंगे वो। अगर हम अच्छे गज उनका भजन अगर हम पसंद करने लगे, भजन गाएं दो चार गाने हम पसंद करने लगे तो भजन ही गाएंगे भैया। अगर वो भजन हम सुने दो चार दो चार हज़ार व्यू गया, अगर जहाँ हम अश्लीलता गाएं पचास हज़ार व्यू चला गया तो क्या करेंगे? अश्लीलता न गाएंगे, मजबूरी है। और मैं देख रहा हूँ, प्लीज़ भोजपुरी को एक अच्छे लेवल बनाइए, जातिवाद नहीं दीजिए, इससे हमारे और हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री का मान सम्मान गिरता है। जी थैंक यू सो मच। और कुछ लोग तो अभी गाली भी देंगे मुझे, मुझे पता है कि अभी ना जो जो जिनको जिनको मेरी बात को बुरा लगेगा वो कमेंट में गालियां बकेंगे। सही बात है, राज सोनी भैया कॉमेडी में सही बोले थे, दुनिया में दो ही चीज़ फेमस हैं, एक आलू पूरी, एक पानी पूरी और दूसरा भोजपुरी। पता नहीं, सही बात है, एकदम सही बात है। अश्लीलता को तो हद पार कर दिए हैं भोजपुरी। ऐसा नहीं कि मैं, मैं मानता हूँ कि हर क्षेत्र में अश्लीलता है, हर गाने में अश्लीलता है, लेकिन भोजपुरी में कुछ दिन पहले अश्लीलता लाए पवन सिंह, अभी खेसारी लाल जी बेस्ट बेस्ट गाने दे रहे हैं, बेस्ट बेस्ट, एक पर एक सब दे रहे हैं गाने, एक पर एक हिट दे रहे हैं, हिंदी हिंदी वर्जन से गाना गा रहे हैं। भैया नए नए सिंगर को भी आप लोग प्रमोट कीजिए, जो अभी अभी अश्लीलता गाना गा रहे हैं उन सभी को भी आप मना कीजिए कि भैया आप अश्लीलता मत गाना गाइए, हमने गा कर गलती किया है, चलिए हम आपको सपोर्ट करते हैं। अब मैंने अश्लीलता गाना गाया, मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आप मत गाइए, मैं आपको सपोर्ट करूँगा, आइए मेरे साथ मिल करके गाएंगे, सब भाई एक साथ करके गाएंगे। क्यों गाएंगे भाई अश्लीलता गाना? कोई भी सिंगर अश्लीलता गाना अगर गाने से फेमस हो जाता है ठीक है, फेमस हो जाता है तो कितना दिन टिकता है, आप देखे हैं। मेरे ख्याल से बहुत सारे ऐसे ऐसे सिंगर आए जो एक सीजन भर दो सीजन भर गाएं गंदे गंदे गाने गा करके। अभी क्या नाम है एक सिंगर, बहुत पहले पेनी छेनी कुछ दाग गाना, वो कहाँ है सिंगर, क्या कर रहा है, कुछ पता है? लेकिन जो अच्छे अच्छे लेवल से गा रहे हैं, जैसे पवन सिंह, खेसारी लाल जी, नए नए अपडेट पर नए नए अच्छे अच्छे गाने आ, मार्केट में ला रहे हैं। मैं पवन सिंह का फ़ैन हूँ, रवि किशन का भी फ़ैन हूँ, khesarilalyadav का फ़ैन हूँ, मैं तीनों का एकदम तगड़ा फ़ैन हूँ, तगड़ा। रवि ए बाबू, रवि किशन के तो हम बहुत बड़ा फैन बानी हो, का बताएं, एकदम अद्भुत बा बाबू, अद्भुत टैलेंटेड।
अरे भैया हम खेसारी लाल यादव बोल रहल बानी, हमरा के का बताई, लोहा लोग तो जानबे करीले कि लोग कितना हमरा के चाहेला, हमरा के बेताज बादशाह कहेला।
भैया वो अपने से काहे बोलते हैं, वो दुनिया बोलेगा, पब्लिक बोलेगा, आप चुपचाप सुनिए और अंदर अंदर खुश होइए। लव you भैया। भोजपुरी में सबसे ज़्यादा है जी, भोजपुरी में बहुत ज़्यादा है अश्लीलता और जातिवाद, तो क्या बोले भैया, भोजपुरी में जातिवाद जातिवाद होता जा रहा है। ये इस जाति का है, ये उस जाति का है, अरे ये छोट जाति का है, ये बड़ जाति का है, ऐसा भैया कुछ नहीं है, सब बराबर है। अब मान लीजिए हम बता रहे हैं, बड़े बड़े स्टार एकदम धमका देते हैं, ये किया हूँ, ये किया हूँ, वो किया हूँ, पब्लिक ने मुझे स्टार बनाया है, मैं स्टार हूँ, पावर स्टार हूँ, ये हूँ, वो हूँ, दिस हूँ, डाइट हूँ। फिर बाद में बोलते हैं मैं कुछ नहीं हूँ, मैं जीरो हूँ, जीरो। भैया अपने आप को थोड़ा हम जाल चार पांच को गाली देते हैं, ठीक है, फिर बाद में सॉरी बोल लेंगे तो क्या लोग क्या होगा, आप, आप ही बताइए। दोनों का भैया, मैं दोनों का बोलूंगा, दोनों के दोनों का गलती दूंगा भैया। सब अपने आप में एटीट्यूड में हैं, सब जितने भी बड़े बड़े अभी सिंगर जो भी हैं, सब अपने अपने एटीट्यूड में हैं भैया, सब एटीट्यूड हटाइए। ये दो दिन की ज़िंदगी है, आज हूँ कल नहीं, इसीलिए नो एटीट्यूड नो ड्रामा। आप कमाते हैं, बहुत आपकी मेहनत है, आपको लाखों लोग प्यार करते हैं, आपकी मेहनत है, आपका गाना हम सुनते हैं, आपकी मेहनत है, जो मुझे अच्छा लगता है। जी नमस्कार, प्रणाम सभी को जो भी मुझे देख रहे हैं। अगर किसी को मेरी बात से बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी चाहता हूं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं भी भोजपुरी से हूं, मैं भी मुंगेर से बिलोंग करता हूं। अगर किसी को गाली बुरा लगता है तो आइए भाई कनपट्टी में ठोक दीजिए। बस जातिवाद मुझे पसंद नहीं है। मैंने देखा कि लाइव में पवन सिंह जी लाइव आए, सारे सारे सिंगर का नाम लिए। <clears throat> और भी हमारे भोजपुरी में सिंगर हैं जो हिट हिट गाने दे रहे हैं, समर सिंह है, मेरे भाई प्रमोद प्रेमी हैं, कल्लू मेरे भाई हैं, दिस डैट वगैरह वगैरह, लेकिन एक बार भी खेसारी लाल का नाम नहीं लिए। ईगो नहीं तो क्या है।
ऐसा नहीं है कि हम खेसारी लाल का, खेसारी लाल खेसारी लाल का भी विरोध किए थे हम। और भोजपुरी में और कुछ दिन पहले अवार्ड हुआ था, कौन फंक्शन का अवार्ड हुआ था, हैं? मनोज दा, मनोज टाइगर जी गोसाए हुए थे। यार मनोज टाइगर जी जैसा मैंने उनका एक्ट आजमगढ़ में देखा था, बाप रे, मैंने कसम से उस उनका एक्ट देखने के बाद मैंने कहा नहीं, एक्टिंग बहुत कठिन है। इतने ज़बरदस्त मिमिक, ज़बरदस्त एक्टिंग किए कि मैं फ़ैन हो गया। एक मांस करके कुछ एक्टिंग था उन्होंने स्टेज पर किया था, मैं दंग रह गया। इतने बड़े आ, मैंने फिल्मों में कॉमेडी करते देखता हूँ, ए भैया ए भैया, लेकिन यहाँ इतना सीरियस एक्टिंग, मान गए सर। मनोज सर, मनोज सिंह टाइगर जी, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। और भोजपुरी में ऐसे ऐसे दिग्गज कलाकार जिसे बोलते हैं, एक्टिंग के अभिनय जिन्हें, जिनके वजह से भोजपुरी फिल्म चलती है, वो है हमारे थिएटर एक्टर संजय पांडे जी, मनोज सिंह टाइगर, अवधेश मिश्रा, ये सब ये सब ऐसे ऐसे महान कलाकार के वजह से हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री फिल्में चलती है। चलिए मैं मानता हूँ कि आप सबके गाने की वजह से चलता है, लेकिन कौन ऐसा बोल दीजिए, चार पांच ऐसे एक्टर हैं जिनके चलिए एक्टिंग भी ठीक ठाक है, फिल्म भी ठीक ठाक है, गाते तो बहुत बढ़िया है, लेकिन वैसा होना चाहिए जो जो होते हैं लाइव आकर के इसके बारे में बोल देते हैं, लाइव आकर के उसके बारे में बोल देते हैं, ये फलना किया, दिस डेट किया, वो किया, ऐसे मत बोलो, अपना औकात में रहो। नहीं भैया, बुराई नहीं करना चाहिए किसी का, सब मिलजुल कर बात, सब मिलजुल करके काम करना है। और हम लोग, मैं भी ऑडियंस के तौर से आप लोगों से विनती करता हूं कि जो भी ऑडियंस खेसारी लाल को गाली दे रहे हैं, खेसारी लाल के फैन पवन सिंह को गाली दे रहे हैं, पवन सिंह के फैन khesarilalyadav जी को गाली दे रहे हैं, आ, ऐसे वैसे प्लीज़ मत बोलिए, सब बराबर हैं। आज वो दोनों लड़ गए, ठीक है, मान लीजिए दो स्टार आपस में लड़ गए, कल तो फिर एक ही होंगे ना, कल तो एक साथ ही काम करेंगे। इसीलिए बदनामी किसके होगी, हम लोग का। मगर खेसारी भाई को ऐसा नहीं बोलना चाहिए। प्रमोद प्रेमी कल्लू जी, समर सिंह उल्टा पुल्टा बोल देते हैं खेसारी जी को। हाँ जी, मैं मानता हूँ, यही तो है, ये सब जातिवाद है। आप गौर कीजिए, मैं बोलूँगा भोजपुरी में सबसे ज़्यादा जातिवाद होता है। बॉलीवुड में नहीं देखिए, यार वो खान है तो मैं नहीं करूँगा, अबे ओ मैं सलमान खान हूँ, मैं अक्षय कुमार के साथ काम नहीं करूँगा, यार वो खान है मैं इसके साथ नहीं काम करूँगा, वो अलग जाति के हैं, वो अलग धर्म के हैं, वैसा नहीं होता है वहाँ पर। लेकिन हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में तो जाति ही जातिवाद, पांडे, मिश्रा, सिंह, राजपूत, यादव, चौधरी, यही सब है भाई। क्या यार, तिवारी।
गोलू जी जी हैं संगम रिकॉर्डिंग स्टूडियो बक्सर, कुछ बोलिए भाई जी। ए बाबू बक्सर में एकदम एगो संगम रिकॉर्डिंग स्टूडियो बा। हम चाहब कि जे भी सिंगर बक्सर से बिलोंग करत हैं ओकरा ओकरा लिए बहुत बढ़िया खुशखबरी के बात बा कि ये भैया ना गोलू जी के एक स्टूडियो बा संगम रिकॉर्डिंग स्टूडियो। आप लोग जाएं, कम बजट में गाना जरूर गवाई तोहरा लोगन से और खूब सपोर्ट करी, खूब प्यार मिली तोहरा लोगन के। ए भैया जे भी गावत है ना जाई ओकरा पास गाई सुनी। Thank you so much. Please ये मैं ये हाथ जोड़ करके विनती करता हूँ कि अश्लील गानों का बायकॉट करें, उनका विरोध करें और नए नए गाने, अच्छे अच्छे गाने को सपोर्ट करें। मैं देखता हूँ क्या फलना चिलना ये क्या नाम है एक गुंजन सिंह करके है, क्या है यार, क्या गुंजन सिंह एक्टिंग आता है सही से नहीं, जैसे तैसे गंदा गाना, आप भी गाना गाना गा, गंदा गाते हैं। मैं गुंजन सिंह का पहले बहुत गाना सुना था, बहुत अच्छा अच्छा उनका भी गाना सुना था, लेकिन कुछ दिनों से मैं उनका गाना देखता हूँ गंदे गंदे गाना दे देते हैं और मीडिया वाले भी उनका इंटरव्यू ले लेते हैं जा कर के जी। और मैं बता दूं कोई कलाकार बड़ा छोटा नहीं होता, सब बराबर हैं, मेरे लिए सब बराबर हैं। मैं भी सबों से प्यार करता हूं, आप भी हमसे प्यार करते हैं, मेरे लिए खुशी की बात है। क्यों हम किसी का बुराई करें, आ, क्यों हम आ, किसी के बारे में गाली गलौज करें? नहीं करना है गाली गलौज, करना ही नहीं है। सब मिलजुल करके प्यार से बात करेंगे। जीवन की राहों में हम सब सुंदर फूल खिलाएंगे, जीवन की राहों में हम सब सुंदर फूल खिलाएंगे, नई किरण है हम आशा की, नूतन दीप जलाएंगे, नूतन दीप जलाएंगे। Thank you so much. Deepak art classes Wazirganj, Deepak class classes Wazirganj गंज से मुझे देख रहे हैं, Wazirganj, Deepak arts classes Wazirganj. Sanjeet भैया ये सब छोड़िए अमरीश पुरी का। ओए ओए यार ये भोजपुरी में क्या हो रहा है भाई? मैं तो जिसको भी देख रहा हूँ ये इसके विरोध करने में लगा है, वो उसके विरोध करने में लगा है, लाइव आकर के इसको गाली गलौज कर रहा है। ओए भाई ऐसा नहीं होता भाई, मैं तुमसे ज़्यादा भोजपुरी इंडस्ट्री में काम किया हूँ, बॉलीवुड इंडस्ट्री में काम किया हूँ। ओए डॉन कभी रॉन्ग नहीं होता। Thank you so much, love you. और दोस्तों लाइव आते रहेंगे, आप लोग को हंसाते रहेंगे। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि कल हाँ बरौनी में था, तो बरौनी में बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ, काफ़ी मज़ा आया और झकास। Thank you so much, love you. Har Har Mahadev.
Thank you so much, love you, bye bye. ख्याल रखिए आप सब और अच्छे अच्छे गाने को प्रमोट कीजिए। अच्छे अच्छे नए नए सिंगर अगर उनके अंदर लगता है कि ये बहुत अच्छा गाते हैं तो उनके वीडियो को शेयर कर दीजिए। आपको लगता है कि ये अच्छे टैलेंटेड कलाकार हैं तो इनको सपोर्ट कर दीजिए। शेयर करने में कुछ नहीं लगता है भैया, उनको सपोर्ट कीजिए, उनसे प्यार कीजिए, उनको बढ़ावा दीजिए। अगर मान लीजिए हम बड़े अमिताभ बच्चन को रोज़ मैसेज लिखेंगे, रोज़ मैसेज लिखेंगे, hi sir, I love you sir, love you sir, घंटा नहीं सुनेंगे। जब रिस्पॉन्स कोई देगा नहीं तो क्यों देखेंगे? संतोष जी क्या सही बोले कि नहीं? सिंगर रंज राजन जी देख रहे हैं, आप बताइए। अगर मैं अभी सिंगर राजन जी का, सिंगर राजन जी हैं, बहुत अच्छे अच्छे अगर गाते हैं तो सपोर्ट जरूर करेंगे। अभी शानू धनराज जी जुड़े हुए हैं हमारे साथ, जो मुंगेर, जो भागलपुर से हैं, अभी कुछ दिन पहले मुंगेर आए हुए थे हम लोग के शूटिंग पर। बहुत अच्छे डायरेक्ट डायरेक्शन करते हैं और बहुत अच्छे डायरेक्ट किए एक माटी फिल्म, जो आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। माटी, देखिए आपका मूवी कब आने वाला है, जब भी मैं लाइव आता हूँ तो आप लोग ज़रूर कमेंट करते हैं, मुझे और भी ज़्यादा खुशी होता है। अच्छा लगता है कि आप लोग इतना प्यार करते हैं हम लोगों से। मैं कोई बड़ा कोई कुछ हूँ नहीं, मैं आप लोगों जो आप लोग जो समझते हैं मैं वही हूँ। और सानू धनराज जी जुड़े हैं, thank you so much Sanu Dhanraj ji. Maati film हम लोग लेकर आ रहे हैं जल्द ही, एक बीस मिनट की मूवी है, क्योंकि हम लोग के पास ढेर बजट है नहीं। और मैं मूवी बनाऊंगा भी कभी तो अश्लीलता नहीं दिखाऊंगा, गाली गलौज या ये दिस डैट नहीं, हर सम्मान होना चाहिए ताकि आपकी फिल्म देखे या ना देखे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस मेरे माँ बाप, मेरे फैमिली, मेरे मेरे पूरे परिवार एक साथ फिल्म बैठ कर देख सके और मुझे कोई भी किसी भी तरह का अकवर्ड ना फील हो। मैं ऐसी मूवी बनाऊंगा, चाहे कॉमेडी हो या एक्शन हो, कुछ भी हो, मैं बनाऊंगा मूवी या काम करूंगा, उसी मूवी में काम काम करूंगा जहां अश्लीलता ना हो। नहीं तो भैया मैं मुझे भी काम करने का, फिल्मों में काम करने का शौक तो है नहीं। आज मैं बता दूं कि मैं जब भी भोजपुरी फिल्म कभी देखता नहीं हूँ अपने परिवार के साथ, तो मैंने आ, फिल्म देखता ही नहीं हूँ, चाहे पवन सिंह का हो या खेसारी का हो या किसी भी हो, और भी बहुत सारे हैं। आ, सिर्फ एक है और हीरो क्या नाम है, आ, यश कुमार का मैं कभी कभी देखता हूँ, वो उनके कभी कभी अच्छे पारिवारिक फिल्म आते हैं, मैं उनका देखता हूँ, परिवार के साथ बैठ करके देखता हूँ। खेसारी लाल जी का भी कोई कोई फिल्म है जो परिवार के साथ बैठ के देखने लायक है। और निरहुआ जी का तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन ही हूँ, और मनोज सिंह टाइगर का भी। लेकिन भोजपुरी में उतना भी अश्लीलता नहीं दिखाओ यार। गांव का सीन अगर हम फिल्म गांव का दिखा रहे हैं तो क्या हॉट पैंट पहन के दिखाना जरूरी है? ऐसे सीन दिखा रहे हैं।
नहीं, फिल्म ऐसा बनाइए जो आपके माँ बहन पूरा परिवार एक साथ बैठ के देखे ना, आपको कहीं गिल्टी फील ना हो कि, मम्मी क्या सोचेगी, कहीं गंदा सीन है, अच्छा मम्मी एक मिनट काट देते हैं, नहीं क्यों काटेंगे मम्मी, देखिए फिल्म बनाए, बढ़िया बनाए, देखिए मम्मी कितना प्यार दे रहा है। मैंने एक वीडियो शूट किया था, हाँ कॉमेडी वीडियो ही शूट किया था। अ, मैं जो भी पारिवारिक ही वीडियो लाता हूँ ताकि सब परिवार मिलकर, मैं मुझे कई लोग मैसेज किए, भैया तुम भी गाली गलौज की तरह बनाओ जैसे अमित भराना बनाता है। अमित भराना बहुत बढ़िया बनाता है, अमित भराना का नहीं, ये आशीष चंचलानी बनाते हैं, ये राउंड टू हेल बनाते हैं, ऐसा बनाइए ना वीडियो। मैंने कहा नहीं भैया मैं गाली गलौज वाला वीडियो बनाऊंगा नहीं, क्यों गाली दूंगा, अच्छा नहीं लगता है ना वो गाली। आप वो गाली दूसरे को अगर एक्टिंग में अगर एक दूसरे को गाली दे रहे हैं तो उसको गाली नहीं दे रहे हैं, वो आपको दे रहे हैं, ऑडियंस को दे रहे हैं गाली। इसीलिए ऑडियंस भगवान है, भगवान होते हैं, उन्हीं के बदौलत हम लोग के घर में घर में दो वक्त की रोटी खाने को मिलता है, आप ही लोग के बदौलत। और मैं देखता हूँ भोजपुरी में भैया, आज राज की बात बताऊंगा भोजपुरी का। जितने भी हमारे भोजपुरी सिंगर हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, ऐसे बहुत सारे एक्टर हैं, सभी मंच पे चढ़ते हैं भैया, <clears throat> मंच पे चढ़ते हैं, सबसे पहले बोलते हैं नमस्कार प्रणाम भैया, मैं सभी को हाथ जोड़ करके प्रणाम करता हूँ, माई बहन देख रहे हैं उन सभी को प्रणाम करता हूँ, चाचा चाची देख रहे हैं उन सभी को गोड़ छू के नमस्कार करता हूँ, यहीं से प्रणाम करता हूँ। मेरे दादाजी देख रहे हैं उन सभी को नमस्कार करता हूँ। मेरी माँ, माँ स्वरूप आ, मेरे गांव से बैठी हुई है, चाची लोग को प्रणाम करता हूँ। अब वही गाना गाएंगे, अब चाची आ, मम्मी के सामने गाना गाएंगे, लगाई दी ही चोलिया के हुक राजा जी, क्या बात है। नहीं नहीं भाई, ये ये, ये गजब हो गया, नहीं नहीं ये ये अजब हो गया ना। माए बहन बगल में आप परिवार सबको ऑडियंस को माए बहन मानते हैं और उसी के सामने चोली खोलने वाला गाना गाते हैं, अच्छा लगता है भैया। भक्ति गाना गाइए, चलिए ऑडियंस वो अगर मांग कर देते हैं, चलिए ठीक है, चलिए मैं मान गया हूँ, ठीक है, लेकिन आ, ऐसा तो नहीं फुहड़ गाना तो ज़्यादा मत गाइए स्टेज पर, क्योंकि सब वहाँ सब माई बहन चाचा चाची भैया भौजी बड़े बड़े लोग बैठे रहते हैं, उनको तकलीफ होता है, वो लोग शर्माते हैं, लेकिन मजबूरी है। मैं मूवी जल्द ही आएगा भैया, आप लोग सपोर्ट बनाए रखें। मैं मूवी में प्रॉब्लम है कि भैया हम लोग के पास ज़्यादा बजट है नहीं, हम लोग बहुत गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं। ये बड़ा मुश्किल से आ, सरकारी मकान मिला था मेरे पापा जी को, इंदिरा आवास पास हुआ था, तो वही घर द्वार थोड़ा सा अच्छा पेंट उंट करवाए हैं। और ज़्यादा हम लोग के पास हैसियत तो है नहीं, बड़े बड़े सिंगर से टक्कर लेने का तो हैसियत है नहीं। भोजपुरी में सब अपने आप में औकात में ही बात करते हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री में जो भी है, भोजपुरी में ज़्यादा देखता हूँ भैया। ये दस लाख बीस लाख खर्चा करना पड़े तो करूँगा, लेकिन ये पहुँचा दूंगा, वो कर दूंगा, ये कर दूंगा।
लव यू भाई, लव यू. हाँ मुंगेर पुल चालू हो जाएगा भैया, जल्दी चालू होगा। पच्चीस तारीख को डेट फाइनल है, देखते हैं पच्चीस तारीख को चालू हो जाए। एक वो मुंगेर पर बहुत अच्छा गाना लेकर आ रहे हैं परमानंद परोपकारी जी, हमारे यहाँ के लोग गायक हैं, वो बहुत अच्छा लिखे हैं, आपको सुनाएंगे हम किसी दिन मुंगेर का गाना, बहुत अच्छा लिखे हैं। हाँ, नीचे चले छे रेल हो भैया, ऊपर चलते मोटर हो, नीतीश के सरकार में बनले अद्भुत पुल हो, ऐसे कुछ था, बहुत अच्छा था। धर्मेंद्र जी की आवाज़ में सुना।
ओ यार कमाल करता है, मैं भी भोजपुरी फिल्म में काम किया हूँ, मैं पवन सिंह पवन सिंह जी के साथ काम किया हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, ये भोजपुरी में बहुत जातिवाद हो रहा है, ये जातिवाद को ख़त्म करना है और जातिवाद से दूर हट करके हम सभी को एक इंसानियत का परिचय देना है।
अरे बड़े भैया मैं क्या बोलूं, अरे यार आजकल तो मैं देख रहा हूँ, जैसे ही सोशल मीडिया पर देखता हूँ ये इसकी बुराई करना चालू कर देता है। कोई पवन सिंह का फैन है तो निरहुआ को, कोई पवन सिंह का फैन है तो खेसारी लाल को गाली दे रहा है, अगर खेसारी लाल का फैन है तो पवन सिंह को गाली दे रहा है। नो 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 नो, ये गाली पवन सिंह खेसारी को नहीं दे रहा है, ये हम लोग सुन रहे हैं, आप सबों को गाली दे रहा है। जी भैया, thank you so much, love you. मेरी बात को अगर बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। ए बाबू का बात बा, एकदम जिंदगी झंडवा फिर भी घमंडवा हो बाबू, एकदम हर हर महादेव ऐसे ही प्यार बरसाए रखी। Thank you so much, love you. अगर मेरी बात को बुरा लगा हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं गुस्से में कुछ बोल गया। मैं भोजपुरी इंडस्ट्री से बहुत प्यार करता हूँ। भोजपुरी गाने, हम भोजपुरी गाना सुनना यानी अपने माटी से प्रेम करना, मट्टी से प्रेम करना, माटी से प्रेम करना ये बराबर है। इसलिए मैं भोजपुरी गाने का हमेशा सम्मान करता हूँ। बस जो गंदे गंदे गाने गा रहे हैं मैं उसका विरोध करता हूँ। Thank you so much, bye bye, ख्याल रखिए।